कि हेलो स्टुडेंट मैं मुकेश चंद्रा आपका एलेशी दिस्वागत करता हूं नया साल के इस पावन उसर के हम लोग अपनी इस चैनल का सुभारब कर रहे हैं और हम लोग पॉलिटेखनीक का थर्ड सेमिस्टर का में मेजरें मेंट आपको पढ़ाऊंगा और एक्जाम को मत निजा रखते हुए हम लोग कि यह आपका क्रेस कुर्स के हिसाब से आपको यह कुर्स कंप्लीट करेंगे जितना जल्दी हो सके वह कंप्लीट करेंगे और उसके हम की एक्जाम बहुत नदीक आ चुका है के समय की नदीक्ता को दिखते हुए हम अपन यह का यह मिजरमेंट चाम करते हैं तो आई स्टूइन का चाम मेजर में मिन चाम करते हैं और सी हिसाबion मापन क्या देकल नकीम क्वांटिटी इसेंशली एंड एक्ट आफ दिया है उससे हम कंपेरिजन करके किसी भी अन्नों क्वांटिटी इसका अगर हम वेलु फाइंड आउट करते हैं उसे हम मेजर्मेंट करते हैं मिस देर टू टाइप साफ मेजर्मेंट वर आफ द क्वांटिटी होता था उन डायेक मेजर्मेंट में हो जेकते हैं इन इस नहांकन आपए अन्नों क्वांटिटी एपर क Sizह कि आगाइंड सेंड टू नौंन क्रेसें जो सो जो हमारे standard पैमाना है उससे हम compare करतेते हैं तो हमारा direct method से हमारा value find out हो जाता है तो ही पे इसका दूसरा option भी जो दिया है this method after measurement sometime produce human error and hence gives in accuracy इस मापन में यह होता है कि कभी-कभी जो इंजिनियर या worker जो इस पैमाने पर measure करता है उससे human error करते है human error accurate जो हमारा value नहीं आपाता है इन accurate value आजाता है उससे हम कहते है direct measurement या उस इसमें direct measurement में human error के संभाने रहती है दूसरा हमारा है indirect measurement this method of measurement is more accurate and more sensitive जो हमारा indirect method है वो more accurate है मतलब वो उसके comparison में direct measurement comparison में indirect measurement जो है इसको हम in direct measurement को हम जड़ा प्रिफर करते है डारेक मेजर्मेंट के comparison में आपको अमीर बताया हूं वीरत के बारे में पीछे भी बताया हूं तो यह यहां पर तीन प्रकार में उत्ते हैं पहला होता है gross error वे इलर या वे कम्या जो हमारे reading में human mistake वज़से उत्यां उसे gross error करते हैं कहने कताब पर यह है कि अगर कोई instrument का measure कर रहे हैं अगर कोई instrument का वेल ले रहे हैं तो उसमें अगर किसी human या किस इंजिनियर किसी भी human mistake वज़ाता है उसे हम gross error कहते हैं उसमें किस प्रकार का error आता है इसमें reading का error आसकता है recording का error आसकता है या calculating का error आसकता है ठीक सब्सक्राइब कर सकते हैं और कुछ human error ऐसे होते हैं जिसे हम इल्ली डिडिक्ट नहीं कर सकते हैं इल्ली फांड आउट नहीं कर सकते हैं दूसरा हमारा कि राल आता है systematic error systematic error are classified into three types systematic error तीन प्रकार में विभावियत उता है पहला है instruments से कि राल आता है occur due to short coming in the instrument किसी इंस्ट्रॉमेंट क्वैसे अगर आता है तो उसे हम instrumental error कहते हैं अगर loading effect वैज से अगर इंस्ट्रॉमेंट की राल था तो भी सट्रॉमेंट की रहे एज मार्मेंट की वज़ए सब्सक्राइब देखन में इंस्ट्रॉमेंटर कर सब्सक्राइब टेखने का मतले यह इस इंस्ट्रूमेंट में इन्वर्मेंटल फिक्टर जी इसे कि दश्ट हो गया में वीटि हो गया आने तुपाने इस परकार की एक्सटर्नल जो इनी प्रिलेट अगरी रहता है तो उसे हम आ इपक्राइज करते हैं किसी मिजर में अगर साउंड और लाइट अत्रिक्त बाहर से कहीं आजाता है अब्सक्राइब कर लेता है तो उसकांस जो अगर होता है उसे हम लोग अब्सर्वेशन करते हैं तो यहां तक हमारी बात अगर समय मैं हो तो आपी से नूप कर सकते हैं अब हम लोग ओपर देखे थे लोड़िंग इच्ट के बारे में तो आए देखते हैं लोड़िंग इच्ट क्या होता है किसी प्रढ़ी की बज़र से अज्छमता जिस बज़र से उस प्रढ़ी में किसी अंधि खटक की बटकों को लगने पर वह अज्यांत रासि को उसके प्रकार बदलने बिना नियंतर या कंट्रूल नहीं लें कहने का मतलब यह हैं और कोई प्राली है या कोई मेजर्मेंट की प्राली हमें यूज कर रहे हैं तो उसकी अज्छमतावक बज़र से अगर हम उसे की अन घटक उसनों लगा रहे हैं और त्यात रासी जो हमारा प्रकार होता रहा है अगर उसको बदले बीना उस लोट को या उस इसर्ट को नियंतर नहीं कर सकते हैं तो उससे हम लोडिंग करते हैं अगर मैं जहां तक हो सके हिंदी का यूज कर रहा हूं अगर क्योंकि डिप्रोबा में जाने तर लोग इंदी माध्यम से होते हैं इसी वैसे हिंदी का यूज जाता तर रहेगा अगर डूटिंग की फिक्ट आप आप नो समझें अभी जो की उपर दिया था उसको समझा हैं यहां पे अब मार जो तीसरा ज़ेयर हो राष्ट यर्ट राइंडम्यर रंडम से यह तातपर है उपर डिव जितनी विरर राष्ट है उसमें से एक एक करी कोई भी जाइक सात कोई विर्डा सकते हैं उसे हुझ रिंडम्यर कहते हैं यह जाई से प्र्काल से निक सब्सक्राइब करने मतलब यह है यह इतने ही उपलोग थे पढ़ाएं उसमें से कोई एक साथ हो सकता है या कोई बारी-बारी से भी हो सकता है उसे हम रहें रख जाते हैं यह आपनों का मिजर्मेंट का पूरा पहला चेप्टर नहीं है यह हमारा एक जश्ट इंट्रोडक्शन है कैसे मिजर्मेंट होता है कैसे क्या इरल होता है मिजर्मेंट का जो पहला चेप्टर देखा जाए तो हमारा PMC से स्टार्ट होता है जो हम आगे देखेंगे मिजर्मेंट को बढ़ने से पहले मैं आपको एक के जोची कैसे हम इस सेडियाइन करते हैं एक इंजिनियर्स जैसे सोची टिक्निकल आप बन्दे हैं पर इस सोचने के लिए आप इस पर स्फश्ट अवाल के जिए तिन कोईंट पर जिए और यह यहां पर क्यों लगा है इसका काम क्या है और इस से क्या मेजर क्या आता है और आप इस सीजों का गठ्यान रखेंगी तो आप मेजरमेंट को अच्छे समझ पाएंगी तो आई ही हम सुरू पर दें अपना PMC जो हमारा अलगला चेप्टर है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है मिक्सिमम टाइम यह हमारे और टेखनी के थर्ड समेश्टर का जो मेजरमेंट हम पढ़ रहा है इसमें मिक्सिमम टाइम पूछागा तो PMC को हम अच्छे से पढ़ेंगे इनर्सिस एक ही करके अनर्सिस हम यहां को बोर्ड पर आपको PMC को मिजर करके दिखाएंगे पुरा आपको बोर्ड पर चलता को परतीत होगा तो आई हम PMC को स्टार्ट करते हैं का ऐलेशि को कि अब ही हम आपको बता रहे तो आप तो ऑप इसके जंकारे नहीं यह इनस्टूमेंट कαι सensions मतलब यह है जो हमारा इंडिकेटिंग टैप इंस्ट्डमेंट है वो प्रजेंट वैल दिखाता है हैं अगर हम कोई दीधों ले लेते हैं बेसिक हुआने अगरे देशंदा हम बनाए यहां पर बेसिक में यहां टो हमिपी मारै आ ऐसे आइडेकर है क्या हिलाइडिय में क्या होता है कि इंटर्नल रिजिस्टेंस है वह एक है आई प्रच कंच कि अगर हमाद ऐसा अगर आएडेल का अगर ये और ये सते हैं तो इसका इंटर्नल अगा टा बद्हां पर दहाता है तो यहाँ पर जो हमार व्य एसन है वह दो आएगा मां वह इंस्ट दिखायेगा इस रहे हैं धर यहां पर यहीं पर यहां यांपवर यहां पर यहिंपर यह ले फ電कर दो करें वह स्पीडू मी मपर लेकर देखायE फैनला कि शूर्ड आतेते हैं लुए सब्सक्राइब जांट करता रहता है है वह वैरी कर रहा है तो इंस्टेंटैनिस वैल्य दिखा रहा है टाइकोपीटर से कनेक्टर होता है जो यह चोटी शोटी गोटी यह को इसमें रिकोर्डिंग तैप काई इंस्ट्यमेंट होता है this को अने पढ़ेंगे इसियो थो निकित करेंगा तो वह हमार इंडिकेटिव रहेगा लेकिन जो हमारा टैकोमिटर में रहता है वह रिकॉर्डिंग इस्टुमेंट रहता है इसको अभी अगला प्रडाली में पढ़ेंगे कि मियह दूसरा हमारे इंस्टुमेंट है रिकॉर्ड़ टाइप इस्टुमेंट को कि देखते हैं कि वह इस समझा तुछ यह ग्राफिकल रिप्रिजेंटेशन आई हैं उसे समझाते हैं कैसे क्या होदा है इस तरह इस्ट्रमेंट रिकॉर्ड कॉंटिवस वैलेस्ट उवर ताइम यूजिंग वैरी लाइट वीट इलेक्टिक बाल पैन इंग रापिक रिप्रिजेंटेशन के नहीं का मतलब यह है कि इस ट्राइप इंस्ट्रमेंट में एक ग्राफ बना रहता है इस ट्राइप का इस ट्राइप ग्राफ बना आपने देखा होगा या क्रिकेट में देखते होंगी तो वहां में अगर कोई बहुत सेंस्टिव से चिप्येशन आ जाता है तो अगर एक बार क्या हुआ था स्नीको ग्राफ के मैं आपको जांप रहता हुआ कि जब सचीन तेंदुल्गत एक बार आउट के तो पहली वासिचनी को मीटर का दूश किया गया था तो वहां पर दिखा गया है जब अगर पल्ले से बॉर्ट टच नहीं है तो नामन प्लीचटे से यह से लिखा रहा दिखाता है इसी प्रकार से जैसे इस प्रकार से लिख सब्सक्राश हुआ थोड़ा सब्सक्राइब कर देख सकते हैं और किसे भी नंबर में को जैसा हम बता रहे हैं तो आप यहां तो समझ गया है अब दूसरा उतहार लेक हैं हम आप पसी जाते हैं जिसे हम आपको इसके ले लेते हैं सियालो कर दे लेते हैं सियालो कैथो ट्री वसलो स्कोप इसके बंदर है सियाल्टी लगा रहता है अगर आप गये मुझे अगर देख से होगे तो वहां पर दिखाया होगा है तो वहां पर ही इसकर हम यूज को दर्साबें समझाने कोशिज करते हैं कि अगर आप अगर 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 इसमें स्याटी में लोग टान लगे रहती है उसमें बंबार्डिंग करते हैं तो अमारा एक वर्टिकल प्लेट रुटार इक डिफ्लेट्ट में प्लेट कुरता है इससे नहुरा वर्टिकल से दिखाते हैं ग्राफ के फॉर्म में जिससे हमार हट भी हो गया में जो चलती हम से चल रहा है अ चर्ट छो रहा गूल जाता है तौँ यही हम रिकॉड्भि ने यही डेडिक हैं, का हट लिक के दचलना चल ना इत अब हम उस एघ कि एक उधारन इसका इसी जी भी है इसी से समझते हैं कि एक टुक कार्डियों इसका है फुल फॉर्म है इसमें यह होता है कि हर्ट भी तो हम काउंट करते हैं कि कोई पुजूर्द अगर आदमी हो या साठ से उपर आदमी यह को हस्पीटल में जाते हैं अगर मैंनुर चेप वह गर लगता है तो वहां पर इनके हट पर और यहां पर लगापर चिप के आदा है उसको भी पर पी रिकॉर्ड करते हैं वह भी ऐसे ही रिकॉर्ड होता है यह मेरा खुद का हुआ है एक बार का तो यह आप समझ गया होंगे अभी तना भूत है आप कोपे बच्चे भी नहीं है कि इतना समझाए जाए बस यह है कहने मतलब ही ग्राफिकल रिकॉर्ड नहीं करता है इतना ध्यान रखिएगा अभी नहीं कोई रहा है कि अगरा अगया दर्क का सां पूर करता हम सब्सेंदों है एडिटिव मतलब एक होता है एडिशन ओवर ते पिरिएट जिसे किस चीज का मेंटरिगेसम करते हैं तो उसे जोड़ते हैं उसे प्रिकाल का इसका नाम से इस प्रस्ट हो रहा है इंटिग्रेटिंग टाइप इंस्ट्रुमेंट से पोडल एमंधुक्शन करनेमदर भी ए तो इंस्ट्रुमेंट रह जितना एनर्जी कंचेंपशन में इतना खपत हुई है उसका एडिशन लेकिन पास्ट का भी जो है तरी पास्टांट आइडिशन तो परियोड आफ टाइम देख सकते हैं जो पार समय चुका है उसका भी एडिशन करके देता है कि इंट्रिकेशन करके देता है उसे इंट्रिकेटिंग टाइप इंस्ट्रुमेंट करते हैं तो पर आपका पुरी तरह समय में आएगा जैसे कि यहां लिखा हूं में एडिशन ओफर तक पीरिट इतना माल लगी एक एनर्जी मीटर काम ले लेते हैं अगर यहां यहीं पर हम यह रिकॉर्डिंग कर लिया है एक यूनिट यह एक यूनिट रिकॉर्ड दिया और आफेक्यर दिन अगर यह पर कर रहरा है एक यूनिट और बढ़ रहा है तो एक यह नहीं आएगा यहां पर एक एक याव हो के यहां 둘 हो जाएगी यहां पाश्ट iki को पाका करता है एक है यूनिट और आई है यह दून हेट हो गए इसे आप ये रिस्ट कर सकते हैं एक 24 गंटे का इंट्रिकेस्वन हुआ है तो हमारे एक दिन का ये हो गया इसी प्रकार दूसरे का दूसरे का दूसरे का देख रहे हैं तो वहां भी एक उनित खर्च हुआ तीसरा दिन भी हुआ ऐसे इस जोड़ेंगे तो यहां दो हो यहां जोड़ेंगे तो तीन में जाएगा कहने का मतलब आंदता यह है यह पास्ट वैइल्यू को एड़ करके रिकॉर्ड करता है तो इसको इंस्ट्रूमेंट कहते हैं तो यहां कि में इनर्जी मेंटर के मात्रम से आपको यहां पर सम्झाएएं यहां पर हो जाएगा थीन यहां पर पिजाएगा हमारा चार nota और जो इसके और सारे हैं जिस्याव स्पीट ने ने शरी त्पों में ट्रट यहां हाँ तो यहां पर टाइको मिटर हमारा है कि वह हमारा है जिसकी मैं इसको समझा को क्भी आपको कोई आपको नमुझे नहीं और यह नहीं आप कमेंट बॉख सकते हैं है तो अब करें नहीं जिसे कि माल लीजी हम यह स्पीडो मीटर माल लीजी हम यह हमारा आप बाई को चलाते हों यह यहां पर माली जिजिवो है 10 है 20 है 30 है 40 है 50 है 60 है 70 है 80 है यहां तर रहता है तुभी हमारे इंस्टेंट गयुट करता है यहीं चोटा सा आप देखोंगी यहां पर चोटा सा है वह सारी इसे बना नावता है यहां क्या लगता है मल आज में चलाएं कि अगर आज हम चलाएं 5 कि अगला दीर अगर हम चला रहे हैं तो फांच निट और चला रहे हैं तो यहां पांच नहीं दिखाएंगा दोनों एड करके दिखाएंगा यहां पर दिखा देता है आपको दस तो आप पता कि जरते हैं यह तो कल से और आज से बाइट चलिए तो ऐसे भी हम आपको समझ सकते हैं तो ठीक और करांक समझ में आगे आप आप लिख सकते हैं आप लोग नोट करने होंगी यह मेरी पहली वीडियो थोड़ा एजिटेशन है और वातरों का जो भी अलग से आवाज आ रहा है तो की थोड़ा जादा है दिएक हम आपने बढ़ीयानी है लेकिन लोग यह पहल किये हैं आप टेकनिक वार के लिए अंका पैळ और किसी प्रकार को दिखत नहुं बहुता सामना ना करना पड़ी हम लोग ना सो परसंट देने कुछिस करेंगे अभी हमारा पहला विप यह थोड़ा मोड़ा तूटी तो मीड़ सकता है लेकिन अपना कुछिस में अवारी कमी नहीं एड़ी चाहां तब हो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा जै कर दो झांने